बिस्मिल्ला अर्वान असलम आलेगू मैं हुरुषान आपकर आप सब्सक्राइब कैसे हैं शालत अल्या खरेश से होंगे आज यह कुछ अब जब जब सी वीडियो शेयर कर रही हूं यानि आज जो है मैं मटन गा भुना गुष बना रही हूं तो मेरे बहुत से चाने वालों आख बैडाले मेरे वीडियो बहुत जादा लाइक करते हैं तो नोगों ने बहुत जादा कमेंट करके कहा था मतन भीना को शाना के मैंने पेहले एप लोड की अपने से शियर करती हूं तो मैंने क्वाटर कप जो है आइल डाला उसमें खड़ा गरम मसारा डाल दिया पेस का मतन को फिर आपको दिफाती है बहुत ही मज़े का हमारे ये मतन बुना को स्यार होगा और आपको पता है ये बक्राइट की वैसे इस सक्के घरों में गोश है माशल्दा से तो नहीं ने डिशित बनाईए और मज़े मज़े के खाने अपने घरवानों को खिलाईए बिस्मिल्ल तो इसके निये मैंने कॉर्टर कब सरस्ओ का तेल लिया सर्सो के तेल में खाने बहुत मते के बनते हैं यदि गोश बनाती हूं जो है दो प्याज और थोड़ा सा लगसा नद्रग पीस की डाल दिया है अभी हम इसको भूणते हैं प्यास को और फिर इसके बाद जो एसमें दालेंगे, आदा किलो से थोड़ा से जादा मेरा मटन है, मैं उसको भी थोड़ा से फ्राई करके फिर इसमें डालेंगे, दबदस्ता हमारा बुना गोश जो है, यह तैयार हो रहा है, बकराई थे माशालला सबके घरों में गोश है, तो आप जो है, इस तरह के भुने-भुन गई तो मैंने मटन को थोड़ा सा फ्राई कर लिया, आदा किलो तो थोड़ा सा जादा मटन है, उसको फ्राई करके मैंने प्यास के अंदर डाल दिया, पहले मैंने आई लिया, उसमें खड़ा गरम मसारा डाला, तेज पाच और दो तिन बड़ी बड़ी इलाइची चोटे लाइची और लॉंग डाल दी, बीरा डाल दिया, फिर मैंने जो है दो तिन प्यास लेके और लस्ता नद्रक मिलाके इसको ग्राइंड करके डाल दिया, जब वो खुब अच्छी तरह भून गया, तो मैंने थोड़ा सा आदा किलो से थोड़ा सा जादा मटन लेके उसको थो ऑ जाद हमारे अच्छी तरह गुन गई है तो अब हम one table स्बून red पीसी मिर्चे है, half tablespoon हल्दी है, हल्दी है, ये इसमें फिसा धनिया है, और half tablespoon कूटा जीरा है, थोड़ा सा कूटावा धनिया है, साबिद धनिया, quarteriva और अमक आदर मिक्स कर देंगे, बिसमिर्वेबर क्ष और इसको यह बच्छे ज़रा मिक्स करेंगे देनेंगे इसको को तो दो बदर सा मतन हमारा बुना गोश्ट तयार हो रहा है अब इसमें तीन के माटर मेने लिए उसको बारी ग्राइंड कर दिया ग्रान दिया इसके अंदर रहें आप निके माटर के साथ भूने हैं इसको हो रहा है जल्दी वोइड़ी तयार हो जाती है अच्छी तरह से ताकर बिल्कुल भी स्मैल वागारा बनाए और फुब अच्छी तरह जो है भुनावत गोश्ट जो है मारा तैयार हो जो है फोटोविल इस्पून इसमें जो है डाल दिया इससे यह भुना गोश्ट हमारा और मज़े का बन जाएगा फुब अच्छी तरह इसको भी मिक्स कर देंगे इसके अंदर पिर मैं आपको है इसमें हरी मिर्चे काटी बारीक और अधरक हर अधनिया भी डाल सकते हैं और लीमू आप डालें इसको निचोड के इसमें लीमू डाने के बहुत मत्यका लगेगा लान के साथ अंदूरी रोटी के साथ चपाती के साथ जिसके साथ भी आपको दिल्चाए खाएं और कुछ रहें बात रहें लात अला आप सब की इफाज़त करें लाप बेस